अस्सलाम वालेकुम। ये Puritan Age की थर्ड वीडियो है। इस वीडियो में हम इस Puritan Age में लिखी जाने वाली पोइट्री को ज़रा डिटेल से हम डिस्कस करेंगे और फेमस पोइट्स का भी हम जिक्र करेंगे इस वीडियो में। Puritan Age में सबसे पहला जो ग्रुप आता है वो है स्पेंसेरियन ग्रुप। ये वो ग्रुप था पोइट्स का जो कि एडमंड स्पेंसर को अपना मास्टर, अपना उस्ताद माना करते थे और ये स्पेंसर जिस तरीके से शायरी किया करते थे ये बिल्कुल उसी की तरह उसी को कॉपी करने की कोशिश किया करते थे। और ये जो स्पेंसेरियन ग्रुप है ये लिखा करते थे अपनी जो पोइट्री थी, शायरी थी, वो ये पेस्टोरल थीम्स हमें इनकी पोइट्री में मिलेंगे। पेस्टोरल थीम का ये मतलब है कि ये जो गांव के लोग, जैसे गांव के रहने वाले लोग, गांव की ज़िंदगी किस तरह सी होती है, ये उसके बारे में लिखा करते थे। नेक्स्ट जो फीचर इनकी पोइट्री में मिलता है वो है नैरेटिव पोइट्री, यानी ये अपनी जो शायरी थी उसमें कोई कहानी बयान करने की कोशिश करते। जब भी नैरेटिव का वर्ड आता है इंग्लिश में तो इसका मतलब होता है स्टोरी टेलिंग, यानी ये अपनी शायरी में जो अपने रीडर्स थे उनको कोई कहानी बयान कर रहे होते थे, उनको कहानी सुना रहे होते थे अपनी शायरी के ज़रिए। नेक्स्ट है मॉरल एंड रिलीजियस इलेग्रीज, यानी ये एक ऐसी कहानी बयान करते जिसमें कहानी के अंदर एक और कहानी छुपी हुई होती। इलेग्री की जब हम डेफिनेशन करते हैं तो हम इस तरीके से इलेग्री को बयान करते हैं, An allegory in a story, poem or novel is a hidden story present under the surface story. तो ये इलेग्री एक ऐसी किस्म की स्टोरी होती है जो कि सरफेस स्टोरी के अंदर एक छुपी हुई कहानी मौजूद होती है, इसको हम इलेग्री कहते हैं। तो जो एडमंड स्पेंसर था वो भी बिल्कुल इलेग्रीज ही लिखा करता था। उनकी जो फेरी क्वीन बड़ी ही फेमस पोएम है English Literature में, वो भी एक इलेग्री ही है। अब हम फेमस पोइट्स का भी जिक्र कर लें जिनका इसी स्पेंसेरियन स्कूल से जिनका ताल्लुक़ था। तो सबसे पहले फिनीस फ्लेचर हैं, ये इसी स्पेंसेरियन ग्रुप ऑफ पोइट से बिलोंग करते हैं। ये अपनी एक मशहूर पोएम द पर्पल आइलैंड की वजह से बहुत ही मशहूर हैं। पर्पल आइलैंड जो है एक इलेग्री है और इसके अंदर इंसान का जो जिस्म है इसका स्ट्रक्चर बयान किया गया है और इंसान का जो माइंड है उसको भी बयान किया गया है। नेक्स्ट है जाइल्स फ्लेचर। ये जाइल्स फ्लेचर और फिनीस फ्लेचर ये दोनों भाई थे। तो जाइल्स फ्लेचर एक इंग्लिश क्लैरिक थे और इनका भी ताल्लुक स्पेंसेरियन ग्रुप से है। ये अपनी एक लंबी allegorical poem Christ Victory and Triumph की वजह से मशहूर हैं और ये जो पोएम थी ये 1610 1610 में सामने आई थी। नेक्स्ट जो पोएट हैं वो हैं William Browne. William Browne pastoral poet हैं। ये गांव के लोगों के बारे में लिखते हैं और इनका जो चीफ वर्क है वो है ब्रिटानियाज पेस्टोरल। ब्रिटानियाज पेस्टोरल जो है सिक्सटीन थर्टीन सोलह सौ तेरह में सामने आया था ये वर्क। जो नेक्स्ट पोइट हैं और आखिरी पोइट हैं जो स्पेंसेरियन स्कूल में जो सबसे फेमस माने जाते हैं वो हैं जॉर्ज विदर। जॉर्ज विदर फेमस हैं अपने एक ही पोएम जिसे शेफर्ड हंटिंग कहा जाता है, इसकी वजह से ये बहुत ही मशहूर हैं। तो ये थे स्पेंसेरियन स्कूल ऑफ पोइट्री। इन सब, ये सब स्पेंसर को अपना उस्ताद मानते थे। नेक्स्ट जो एक पोइट्री, एक न्यू पोइट्री आती है इस एज में वो है मेटाफिज़िकल पोइट्री। बहुत ही फेमस है English Literature में। जब भी कोई English Literature का पेपर होता है तो इस पर क्वेश्चन लाजमी आता है। पूरे बहुत ही ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है English Literature में, तो हम ज़रा इसको डिस्कस करते हैं डिटेल के साथ। सबसे पहले तो मेटा, मेटा का मतलब होता है बियॉन्ड और फिज़िकल का मतलब होता है वर्ल्ड। यानी ये जो मेटाफिज़िकल पोइट्री है ये एक ऐसी पोइट्री होगी जिसमें ऐसे ख़यालात बयान किए जाएंगे जिनका ताल्लुक इस दुनिया से नहीं होगा। यानी ये एक ऐसे ख़यालात आपको देंगे जिनका ताल्लुक स्पिरिचुअल वर्ल्ड से होगा, रूहानी दुनिया से। ये जो टर्म है मेटाफिज़िकल, सबसे पहले इसको जॉन ड्राइडन ने इस्तेमाल किया था। जॉन ड्राइडन जब जॉन डन के बारे में बात कर रहे थे तो उन्होंने कुछ इस तरह के अल्फाज कहे, the poetry of John Donne affects the metaphysics. ये टर्म उन्होंने इस्तेमाल की थी। तो उस टाइम सिर्फ उन्होंने मेटाफिज़िक्स का वर्ड कहा था। अब आगे क्या हुआ कि जब ये मेटाफिज़िकल पोइट्स जब मर गए, जब इनकी मौत हो गई, तो तकरीबन सौ साल या डेढ़ सौ साल के बाद एक इंग्लैंड में एक क्रिटिक आए जिनका नाम था सैमुअल जॉनसन। सैमुअल जॉनसन ने अब किया क्या, उन्होंने एक वर्क लिखा बड़ा famous, lives of English poets. यानी इंग्लैंड के अंदर जितने भी पोएट गुजरे थे वो उनकी ज़िंदगियों के बारे में एक पूरी किताब लिख रहे थे। तो जब इस किताब के अंदर उन्होंने 52 यानी बावन पोएट्स का जिक्र किया, लेकिन जब ये सैमुअल जॉनसन आए इब्राहिम कॉली को डिस्कस करने के लिए, इब्राहिम कॉली जो हैं बड़े ही मशहूर मेटाफिज़िकल पोएट हैं, तो जब ये उनको डिस्कस कर रहे थे तो इन्होंने ये बात कही कि जब सतारहवीं सदी शुरू हुई तो एक ग्रुप आया और इस ग्रुप को मैं नाम दूंगा मेटाफिज़िकल पोएट्स का। तो यानी सैमुअल जॉनसन वो पहले इंग्लिश राइटर हैं या क्रिटिक हैं जिन्होंने इस पूरा जो ग्रुप था इसको मेटाफिज़िकल का नाम दिया, मेटाफिज़िकल पोइट्स का नाम दिया। लेकिन यहाँ पर ये बात भी आपको जानना होगी कि सैमुअल जॉनसन ने इस ग्रुप को पसंद नहीं किया था। वो ये सैमुअल जॉनसन कहते थे कि ये क्या अपनी शायरी में फ़जूल बातें कर रहे हैं, क्या फ़जूल कंपैरिजन कर रहे हैं। तो ये जो पोइट्री थी ना, मेटाफिज़िकल पोइट्री, सैमुअल जॉनसन ने इसको बिल्कुल भी पसंद नहीं किया था। He disliked the metaphysical poets. तो ये मशहूर कैसे हुए? टी उन आ, जब बीसवीं सदी शुरू हुई तो इंग्लैंड में क्रिटिक आए टी एस इलियट के नाम से। टी एस इलियट ने मेटाफिज़िकल पोइट्स के नाम से एक ऐसे लिखा और दुनिया को बताया कि ये जो सतारहवीं सदी में एक ग्रुप आया था, ये कितनी बेहतरीन शायरी किया करता था, कितनी डीप थॉट है इनकी शायरी में, कितनी खूबसूरत डिक्शन ये लैंग्वेज अपनी यूज़ कर रहे हैं शायरी में। तो ये जो टी एस इलियट का जो ऐसे था मेटाफिज़िकल पोइट्स, इसी की वजह से ये जो सारा ग्रुप था ये बड़ा ही फेमस हो गया English Literature में। अब हम डिस्कस करते हैं कि मेटाफिज़िकल पोइट्री में हमें क्या क्या चीज़ें मिलेंगी। सबसे पहले तो हमें ये जानना होगा कि ये जो मेटाफिज़िकल पोइट्स थे ये बगावत कर रहे थे स्पेंसेरियन स्कूल के ख़िलाफ़, यानी जो स्पेंसेरियन स्कूल था, यानी फिनीस फ्लेचर, जाइल्स फ्लेचर और विलियम ब्राउन जिस तरह की ये शायरी लिख रहे थे, मेटाफिज़िकल पोइट्स ये कहते थे कि हम बिल्कुल ही अलग शायरी लिखें, हम अपनी शायरी में एक ऐसा कंसेप्ट दें जो कि आज तक किसी ने भी नहीं दिया। ये चाहते थे कि जो हम हमारी सोच होगी, हमारी शायरी में जो सोच हम देंगे वो आज तक किसी ने उसके बारे में सोचा भी ना हो। फिर ये अपनी शायरी में कंसीट का इस्तेमाल किया करते थे। कंसीट अब क्या है? कंसीट एक किस्म का मेटाफर होता है जिसमें आप दो ऐसी चीज़ों में सिमिलैरिटीज़ ढूंढते हैं जो कि बिल्कुल ही एक दूसरे से अलग होती हैं। मिसाल के तौर पर जॉन डन ने अपनी पोएम फॉर फॉरबिडन मॉर्निंग में ये बात कही थी कि ये जो दो लवर्स होते हैं ये बिल्कुल कंपास की दो साइड्स की तरह होते हैं। एक साइड एक ही जगह पे खड़ी रहती है जबकि दूसरी साइड जो है वो घूमती है। यानी एक लवर एक जगह पे खड़ा है और दूसरा लवर जो है वो वर्ल्डली काम करता है, दुनिया के काम करता है। लेकिन जिस तरीके से कंपास की साइड आपस में आके मिल जाती है, इसी तरह ये जो दो लवर्स हैं ये भी एंड में या दिन के आखिर में आपस में आके मिल जाएंगे। यानी ये ऐसे कंसेप्ट देंगे अपनी शायरी में, यानी ऐसी सिमिलैरिटीज़ ढूंढेंगे डिसिमिलर थिंग्स में जो कि आज तक किसी ने भी नहीं किया था उस वक्त तक। नेक्स्ट है हाइपरबोल। हाइपरबोल का ये मतलब है जब आप अपनी शायरी में किसी बात को बढ़ा चढ़ा के बयान करें।
जब भी हम डेफिनेशन करते हैं हाइपरबोल की तो हम ये बात मेंशन करते हैं the use of exaggeration, यानी एक बात को बढ़ा चढ़ा के बयान करना, इसको हम कहते हैं हाइपरबोल। विट, विट हम कहते हैं जब आप बहुत बड़ी बात को एक छोटे से जुमले में बयान कर दें, जिसको हम आम ज़बान में कहते हैं हाजिर जवाबी, तो विट भी हमें मिलती है इनकी शायरी में। नेक्स्ट जो बहुत बड़ा फीचर है इनकी शायरी का वो ये है कि ये अपनी शायरी में बहुत ही मुश्किल डिक्शन यूज़ करते हैं, यानी जो अल्फाज का चुनाव है शायरी के लिए वो बहुत ही मुश्किल होता है और ये सोच यानी ख़यालात के साथ खेलते हैं। जितने भी मशहूर पोइट्स गुज़रे हैं मेटाफिज़िकल पोइट्स, उनमें सबसे मशहूर जो थे वो जॉन डन थे। मेटाफिज़िकल पोइट्स जो थे ये दो ग्रुप्स में हम इनको डिवाइड कर सकते हैं। एक वो ग्रुप है जो कि लव पोइम्स लिखा करता था और एक वो ग्रुप है जो कि रिलीजियस पोइम्स लिखा करता था, जो कि जिसमें गॉड अलमाइटी की ये तारीफ़ करते, जिसमें ये गॉड अलमाइटी यानी जीसस क्राइस्ट हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में लिखते। तो जो पहला ग्रुप है रोमांटिक, जो कि रोमांटिक शायरी लिखा करता था, उसमें जॉन सकलिंग और रिचर्ड लवलेस ये दो आते हैं। और जो रिलीजियस पोइट्री लिखा करते थे वो जॉर्ज हार्बर्ट थे, टॉमस क्रू थे और वॉन थे। ये दो ग्रुप था। अब मैं आपको एक जॉर्ज हार्बर्ट की पोएम बताता हूँ और आपको अब अंदाज़ा होगा कि ये मेटाफिज़िकल जो पोइट्स थे ये किस तरीके से एक डिफरेंट सोच दिया करते थे अपनी शायरी में। जॉर्ज हार्बर्ट ने एक पोएम लिखी थी जिसका नाम है लव थ्री, और इस पोएम के अंदर जॉर्ज हार्बर्ट ये बात कहते हैं कि अल्लाह ताला ने एक पार्टी अरेंज की आसमानों में और उस पार्टी में मुझे बुलाया, और लेकिन मैं बड़ा ही गैर आमादा था, मैं रिलेक्टेंट था, मैं नहीं जाना चाहता था, क्योंकि जो मेरी रूह है, मैंने इतने गंदे काम किए हैं कि मेरी जो रूह है वो आलूदा हो चुकी थी। तो मुझे ये डर था कि जब मैं अल्लाह ताला के सामने जाऊंगा तो मैं कैसे अल्लाह ताला का सामना कर करूँगा। तो जॉर्ज हार्बर्ट ये बात कहते हैं कि जब मैं एंटर हुआ उस पार्टी में तो मैं बिल्कुल पीछे पीछे खड़ा था और मैंने अपनी आंखें जो थीं वो झुकाई हुई थी। अल्लाह ताला मेरे पास आए और मुझसे कहा कि तुम इतने उदास क्यों खड़े हो, क्या मेरी पार्टी में कोई कमी रह गई है क्या? तो जॉर्ज हार्बर्ट आगे से कहते हैं कि आपकी पार्टी में कोई कमी नहीं है, लेकिन मैं कैसे आपकी तरफ देखूं, आपकी पार्टी में देखूं, आपने मुझे आंखें दी थी लेकिन मैंने उन आंखों को तबाह कर दिया है, मैंने बहुत ही गलत चीज़ें देखी हैं, गलत काम किए हैं, मेरी मुझ में इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं अपनी आंखें बुलंद करके आपकी तरफ देखूं।
तो अल्लाह ताला उन्हें कहते हैं कि मुझे पता है तुमने गुनाह किए हैं, लेकिन तुम्हारे जो गुनाह हैं एक बंदे ने कुर्बानी दे दी है। यानी वो जीसस क्राइस्ट हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का यहाँ पे ज़िक्र कर रहे हैं कि उसने कुर्बानी दे दी है तुम्हारे गुनाहों की, इसीलिए पीछे बैठो और मेरी इस पार्टी को इंजॉय करो। तो जो जॉर्ज हार्बर्ट है वो कहते हैं ऐसा करता हूँ मैं, ये जो जितने भी मेहमान आपके आए हुए हैं मैं इनको सर्व करता हूँ, मैं इनको खिलाता हूँ, खाना खिलाता हूँ। तो अल्लाह ताला उन्हें जवाब देते हैं नहीं, तुम पीछे बैठो और मेरा जो मीट है, मैं जो गोश्त बांट रहा हूँ, इसको इंजॉय करो। तो आप ये देखें कि इस तरह का वो कंसेप्ट मेटाफिज़िकल पोइट्स अपनी शायरी में देते हैं कि वो ऐसी बात करेंगे जिसका कोई तसव्वुर ही नहीं है। यानी अब कहाँ अल्लाह ताला पार्टी अरेंज करेंगे आसमानों में और कहाँ वो बुलाएंगे इंसानों को। तो मेरा ये पोएम बताने का ये मकसद था कि वो ये जो मेटाफिज़िकल पोइट्स थे ये अपनी शायरी में ऐसे ऐसे जज्बात बयान करते, ऐसे बातें करते जिनका कोई तसव्वुर ही नहीं था। यानी ये बियॉन्ड the world बात किया करते थे अपनी शायरी में। तो इस तरह से और भी बहुत सारी पोएम्स जॉर्ज हार्बर्ट की हैं, जॉन डन की हैं, जिनमें वो बियॉन्ड the physical world जाकर बातें किया करते थे। और यही चीज़ सैमुअल जॉनसन को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। हालांकि टी एस एलियट ने जब अपना एसे लिखा मेटाफिज़िकल पोइट्स, तो इसकी वजह से ये जो मेटाफिज़िकल पोइट्स थे बहुत मशहूर हुए English Literature में।